Janata Dal United के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के तुरंत बाद रामचंद्र प्रसाद सिंह यानी कि RCP सिंह ने इशारों इशारों में सहयोगी दल BJP को चेतावनी दे दी है। RCP सिंह ने कहा है कि हम कोई साजिश नहीं रचते हैं, हम हमेशा अपने सहयोगियों के प्रति ईमानदार रहते हैं, मगर अरुणाचल में जो हुआ वो सही नहीं था। RCP सिंह ने अध्यक्ष पद संभालते ही चेतावनी भरे अंदाज में कहा कि हमारी पार्टी किसी की पीठ में छुरा नहीं मारती है, साथ ही हम किसी को मौका भी नहीं देते हैं कि कोई हमारी पीठ में छुरा मार सके। जेडीयू अध्यक्ष RCP सिंह ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में साफ कर दिया कि उन्हें अपने नेता और मुख्यमंत्री नीतीश के खिलाफ एक भी शब्द बर्दाश्त नहीं होगा। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से ठीक पहले अरुणाचल में मिले झटके ने जेडीयू को बैकफुट पर ला दिया है। नए अध्यक्ष RCP सिंह ने BJP को ईमानदारी की सीख दी और कहा कि हम जिसके साथ भी रहते हैं पूरी ईमानदारी के साथ रहते हैं, हम कोई साजिश नहीं करते हैं, हम हमेशा अपने सहयोगियों के प्रति ईमानदार रहते हैं, मगर अरुणाचल में जो हुआ वो सही बिल्कुल नहीं था। राष्ट्रीय कार्यकारिणी में अपने संबोधन के दौरान RCP सिंह ने BJP को 2010 में विधानसभा चुनाव की याद दिलाई और कहा कि जनता दल यूनाइटेड किसी की पीठ में छुरा नहीं मारती है और किसी को मौका भी नहीं देती है कि कोई उसकी पीठ में छुरा मार सके। गौरतलब है कि साल 2010 में विधानसभा चुनाव में BJP और जेडीयू गठबंधन में थे और एक साथ चुनाव लड़े थे। हाल के विधानसभा चुनाव में BJP के मुकाबले जेडीयू के स्ट्राइक रेट में कम होने का जिक्र करते हुए RCP सिंह ने कहा कि आज जो भी लोग स्ट्राइक रेट की बात कर रहे हैं वो और चेहरों की बात कर रहे हैं और उन्हें 2010 का विधानसभा चुनाव याद करना चाहिए। चुनाव के परिणाम आने से पहले ही BJP बड़ी बड़ी बातें करती थी, मगर जब नतीजा आया तो जनता दल यूनाइटेड का स्ट्राइक रेट नब्बे फीसदी था। BJP को इतिहास की याद दिलाते हुए RCP सिंह ने कहा कि 2010 में चुनावी नतीजे आने के बाद BJP नेता अरुण जेटली और सुशील मोदी नीतीश कुमार से मिलने आए थे और इस बात पर चर्चा की थी कि किस दल का क्या स्ट्राइक रेट रहा है और किसे कितनी सीटें मिली हैं और उसी के आधार पर मंत्री पद का बंटवारा होना चाहिए। आपको बता दें कि बिहार में अब तक कैबिनेट का विस्तार नहीं हुआ है। इस मुद्दे पर BJP और जेडीयू के बीच अंदरखाने खींचतान चल रही है। सूत्रों के मुताबिक BJP ज्यादा संख्या बल के आधार पर ज्यादा सीटें चाहती है, लेकिन जेडीयू BJP को इतिहास बता रही है। Bureau report, SPN9NEWS.